हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। दोस्तों, आज एक बार फिर से one rank one pension पे एक बात करने जा रहे हैं और one rank one pension पे शुरू से अभी तक जो अभी तक जो चल रहा है इसमें orop पे जो बड़े अपडेट हैं, जहाँ पे one rank one pension का फैसला, one rank one pension जो इम्प्लीमेंट हुआ था, उसके बाद से कोर्ट में जो फैसला हुआ था, तमाम बड़े-बड़े अपडेट होने के बाद से दोस्तों अभी one rank one pension कहाँ पहुँचा है, जहाँ पे लोग अभी एरियर की वेट कर रहे हैं। तो दोस्तों बात करेंगे, अभी एक नई नोटिफिकेशन निकली है one rank one pension को लेकर। हम बात करेंगे दोस्तों उसमें क्या पॉइंट्स मेंशन है और इसमें जिसको कहते हैं फुल अपडेट है on one rank one pension से रिलेटेड। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों देख सकते हैं ये आपके सामने जो है orop की जर्नी है। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों देख सकते हैं जर्नी orop और इसके पूरा का पूरा एक बार इस पर डिस्कशन चल रहा है कि कहाँ से जर्नी शुरू हुई थी, क्या आउटस्टैंडिंग डिमांड्स थे, गवर्नमेंट ने क्या प्रॉमिस किया था, क्या एश्योर था, क्या नहीं मिला। और इसी को देखकर दोस्तों जो है 27 अप्रैल जो है 8 में जो है शुरू हुआ था। फाइनली जो है और अब इम्प्लीमेंटेड वाइड लेटर 7 नवंबर 2015, 2015 में इसको इम्प्लीमेंट किया गया था। इक्वलाइजेशन 2019 को हो गया था और अभी तक जो है पेंशन नहीं मिला। दोस्तों पूरा का पूरा डिटेल्स जो है किया गया है, जहाँ पे जो है प्रोटेस्ट स्टार्ट हुआ था 27 अप्रैल 2008 पूरे कंट्री में, उसको देख के जो है 2008 के बाद से 2015 में जो है इसको इम्प्लीमेंट किया गया। इक्वलाइजेशन ऑफ पेंशन जो है 1 जुलाई 2019 से अभी तक कैरी नहीं किया गया, जिसके ऊपर की अभी भी जो है सभी पूर्व सैनिक इसका वेट कर रहे हैं। और अभी कब तक मिलेगा, इससे पहले बताया गया है कि दिवाली से पहले जो है, क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दे रखा है कि जल्द से जल्द मिलना चाहिए, तो दिवाली से पहले तक मिलेगा। दोस्तों ये शुरू से लेके अभी तक का जो है पूरा, अ, one rank one pension का जो है एक तरीके से शॉर्ट फॉर्म में जो है जिस दिखाया गया। अब फाइनली फाइनल एंड पे पहुंच चुके हैं, जहां पे एरियर मिलने की वेट कर रहे हैं। अब कब तक मिलेगा, कोर्ट का भी ऑर्डर आ चुका है, तो वो जल्द से जल्द मिलेगा। दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.